जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को यह बताने वाले हैं कि S S C G D Constable भर्ती का अगर आप सभी फॉर्म को अप्लाई कर दिए हो और आप सभी को अगर एग्जाम देने का मौका ना दिया जाए तो आप सभी को कैसा लगेगा। ध्यान से आप सभी मेरी बात सुनिएगा, क्योंकि आज मैं आप सभी को जो इस वीडियो में बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ कि फॉर्म Reject और एक्सेप्ट के बारे में, ठीक है। क्योंकि इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई हुआ था। कब तक हुआ था? इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक फॉर्म अप्लाई हो गया था। और फॉर्म अप्लाई करने के बाद मेरे बहुत सारे भाई हैं जो कि परेशान हो रहे हैं और बार बार कमेंट कर रहे हैं, फ़ोन कॉल्स मैसेज आ रहे हैं कि आखिर हमारा फॉर्म Reject तो नहीं हो जाएगा। ये जानकारी आज मैं आप सभी को इस वीडियो में देने वाला हूँ। मेरे पास यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन नंबर है, मैं उसको यहाँ पे फिल कर देता हूँ और अब मैं यहाँ पे कैप्चा फिल करके मैं यहाँ पे हर एक चीज़ आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो इसलिए वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा ताकि आप सभी को यहाँ पे हर एक जानकारी मिल सके, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे कैप्चा फिल कर दिया। अब मैं यहाँ पे लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे लॉगिन पर क्लिक कर देंगे आप सभी के सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए सब सब लिखा गया है constable G D in central armed police force, C A P F, N I A, S S F, rifleman G D in Assam rifle examination दो हज़ार चौबीस। यहाँ पर यह हो गया प्रिंट, ये हो गया अप्लाई, ये हो गया प्रिंट, ये हो गया पेमेंट और ये हो गया पेमेंट स्टेटस, ये हो गया अप्लीकेशन स्टेटस। हम आप सभी को यहाँ पर अप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सभी यहाँ पे अप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करते हैं तो आप सभी के सामने यहाँ पर इस टाइप का इंटरफेस आ रहा है। यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए। यहाँ पे लिखा गया है रजिस्ट्रेशन स्टेटस, यहाँ पे दिखा रहा है complete but contents not verified. उसके बाद फोटो सिग्नेचर पे दिखा रहा है इसी, इसी प्रकार से uploaded content not verified, not verified, लेकिन पेमेंट पे दिखा रहा है कंप्लीट, ठीक है। और देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस पे दिखा रहा है application received content not verified, मतलब आपका जो यहाँ पे फॉर्म है वो चेक नहीं किया जा रहा है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आपका यहाँ पे अप्लाई हुआ है, चेक नहीं हुआ है। इसी प्रकार से मैं आप सभी को दिखाता हूँ दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का इस बच्चे ने फॉर्म अप्लाई किया था, आखिर उसमें कैसा स्टेटस दिखा रहा है। मैं आप सभी को जो कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूँ आप सभी उसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर दिया और यहाँ से देखिए अभी जल्द में दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म अप्लाई हुआ था, तो मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखा गया है, ध्यान दीजिएगा, ये देखिए दिल्ली पुलिस कांस्टेबल। आ, मैं इसका यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस चेक करता हूँ। यहाँ पे चेक करने के लिए मुझको जाना पड़ेगा लेटेस्ट नोटिफिकेशन पे, ठीक है। उसके बाद मुझे नीचे की तरफ यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए चलना है। यहीं पे देखो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का लिखा गया है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करता हूँ तो इसमें भी देखिए यहाँ पे क्या दिखाई पड़ रहा है। देखिए यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें लिखा गया है, ठीक है। Not spend मतलब कि यहाँ पे हमको फीस में छूट नहीं मिली थी और यहाँ पे एक फॉर्म अप्लाई हुआ है और यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन रिसीव्ड हो गया, ठीक है, लेकिन कंटेंट not verify, मतलब एग्जाम करवाने तक यहाँ पे कंटेंट not verify ही रहता है, ठीक है। तो मेरे बहुत सारे भाई परेशान हो रहे थे कि आखिर ये बता दीजिए कि जब तक यहाँ पे कंटेंट not verify दिखा रहा है मतलब हम एग्जाम नहीं दे सकते। एग्जाम आप सभी दे सकते हो, admit card भी आप सभी का आएगा। अभी तक क्या होता था आपको बता दें कि दो हज़ार इक्कीस से क्या होता था कि दो हज़ार इक्कीस से पहले, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस से पहले क्या होता था कि जब आप फॉर्म अप्लाई कर देते थे, तो मैं यहाँ पे बैक चलता हूँ क्योंकि पेमेंट वाला खुल गया है। जब आप सभी यहाँ पर अप्लाई कर देते थे फॉर्म, तो आप सभी का जो यहाँ पे कंटेंट not very not verify दिखा रहा है, यहाँ पे कंप्लीट केवल लिखा रहता था, ठीक है। तो करता था क्या, S S C S S C admit card जारी करने से पहले आप सभी के फॉर्म यहाँ पे चेक करता था किसका फॉर्म सही है, किसका फॉर्म गलत है, और जिसका गलत फील हुआ होता है उसका Reject कर देता है। लेकिन अब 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 दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक ऐसा नहीं हो रहा, ठीक है। वहाँ से नियम जो है काफ़ी ज़्यादा चेंजेस कर दिया गया। चेंजेस यह हो गया है कि जैसे आप सभी यहाँ पर एस एस सी के लिए फॉर्म को अप्लाई कर देते हैं, मेरी बात आप सुनिएगा, जैसे आप सभी यहाँ पर एस एस सी के लिए फॉर्म अप्लाई कर देते हैं और फॉर्म अप्लाई करने के बाद आप सभी को कुछ करना नहीं होता, एस एस सी भी यहाँ पे फॉर्म चेक नहीं करता, सीधे सभी के यहाँ पे admit card जो है जारी कर देता है, ठीक है। और सभी का admit card जारी जब कर देता है तो बच्चे एग्जाम देने जाते हैं, और एग्जाम देकर जब वो आते हैं अपने पी ई टी पी एस टी का जब admit card चेक मतलब admit card आता है, मतलब दौड़ के लिए जब उनका admit card आता है तो admit card वो भी आ जाता है, बच्चे जाते हैं दौड़ पास करके आते हैं। लेकिन जब डी भी होना होता है, ध्यान दीजिएगा, जब डी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना होता है तब यहाँ पे चेकिंग होता है, ठीक है, तब यहाँ पर चेक होता है और चेक करने के बाद यहाँ पर भी अपडेट कर दिया जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए आप सभी परेशान मत होइए, अभी ये जैसा भी है वैसे ही रहेगा, आप सभी को एग्जाम देने का मौका मिलेगा। ये कंटेंट not verify देखकर आप परेशान मत होइए, क्योंकि एस एस सी किसी का भी फॉर्म नहीं चेक करता, आप कहीं नहीं किसी का भी नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसको लेकर आप बिल्कुल निझड़क रहिए। और बात रही एग्जाम, तो एग्जाम आप सभी का यहाँ पे बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस से ही स्टार्ट होगा। बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को ही आप सभी का यहाँ पे एग्जाम शुरू हो जाएगा और बारह मार्च दो हज़ार चौबीस तक आप सभी के एग्जाम यहाँ पे चलने वाले हैं, ठीक है। तो आप सभी अब अगर अभी तक आप सभी ने यहाँ पे तैयारी नहीं की है, तैयारी कर दीजिए और तैयारी अपने रफ्तार में लेकर आइए, क्योंकि एग्जाम डेट भी आप सबके सामने है कि बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस से आप सभी के एग्जाम होंगे। तो आप सभी यहाँ पर अपनी तैयारी जो है बेहतरीन करिए। और इन आखिरी दौर में आप सभी के लिए S S C G D constable का बेस्ट प्रैक्टिस सेट आ चुका है, जो कि चक्षु पब्लिकेशन का है। अगर हम बात करें तो आप सभी को इस प्रैक्टिस सेट को लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप सबके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा स्कोर इंक्रीज होगा, ठीक है। बात करें आप सभी को तैंतीस सौ प्लस विकल्प पेपर्स मिल जाएंगे, ग्यारह सॉल्व पेपर आप सभी को प्रीवियस ईयर का इसमें मिल जाएगा और बीस प्रैक्टिस सेट भी आप सभी को इस प्रैक्टिस सेट में मिल जाएंगे और सौ परसेंट आपके सिलेबस पर ही प्रैक्टिस सेट आधारित है। और जितने भी जिस प्रकार से एग्जाम होता है उसी प्रकार से इस प्रैक्टिस सेट को यहाँ पर तैयार किया गया है। अगर आप सभी इस प्रैक्टिस सेट को लगाते हैं तो आपकी तैयारी बेहद यहाँ पे मजबूत बन जाएगी। साथ में आप सभी को बता दें चक्षु पब्लिकेशन का बेस्ट स्टडी बुक भी आता है, जिसे लेकर आप सभी अपनी तैयारी यहाँ पे कर सकते हैं। और अगर आप सभी प्रैक्टिस सेट और बेस्ट स्टडी गाइड परचेस करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से परचेस कर सकते हैं या फिर इसे अपने मार्केट से भी ऑफलाइन माध्यम से परचेस कर सकते हैं। तो मैंने आप सभी को इस वीडियो में बता दिया है कि आप सभी प्रैक्टिस सेट लगाकर अपनी तैयारी यहाँ पे करिए, क्योंकि प्रैक्टिस सेट लगाना आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें आपका टाइम मैनेज कम होगा, ठीक है। टाइम भी आप सभी देख लोगे कितना लग रहा है, क्योंकि आप सभी को इसमें अस्सी क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि आपका एक सौ साठ नंबर का रहने वाला है, मतलब एक क्वेश्चन दो नंबर का रहने वाला है। निगेटिव मार्किंग भी आप सभी का जीरो पॉइंट टू फाइव का रहने वाला है, ठीक है। तो इसलिए आप सभी यहाँ पर फटाफट अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए और जो भी आपके डाउट्स आ रहे हैं आपके अंदर आप सभी कमेंट जरूर करिएगा। और एग्जाम आप सभी का बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस से ही होगा, ये बात यहाँ पे क्लियर है। और बारह मार्च दो हज़ार चौबीस से पहले पहले एग्जाम कंडक्ट करवा लिया जाएगा, ठीक है। और बात रिजल्ट को लेकर करीब अप्रैल और मई तक आप सभी का रिजल्ट भी यहाँ पे जारी हो जाएगा। तो चलिए मेरे दोस्त, आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।